और मेरे चटोरों कैसे हैं आप? हम सभी को noodles तो बहुत ही पसंद है, चाहे वो hakka noodles, स्पेगेटी या फिर चाउमीन। आज बनाते हैं घर पर चाउमीन जो कि होगी बिल्कुल मज़ेदार और स्वादिष्ट। और आपको पता है चाउमीन का असल मीनिंग क्या होता है? फ्राइड noodles. तो आज हम लोग बनाते हैं घर पर स्टर फ्राइड noodles यानी चाउमीन। शुरू करें बनाना। शुरू करते हैं सबसे पहले सॉस मिक्स बनाने से, यानी जो भी सॉसेस हम लोग इसमें डालेंगे वो सबको मिक्स कर लेते हैं। सबसे पहले केचप, लगभग तीन चम्मच जितना केचप डाल रहा हूँ मैं इस बोल में। उसके बाद सोया सॉस, मैं लाइट सोया सॉस यूज़ कर रहा हूँ। और इसके बाद हम लोग डालेंगे चिली विनेगर। आप चाहो तो नॉर्मल विनेगर भी यूज़ कर सकते हो। अब आखिर में बहुत सारी चिली पेस्ट, आप चाहो तो इसमें शेजवान चटनी भी यूज़ कर सकते हो। ये तो तैयार है। अब noodles बॉईल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर है मेरे पास बहुत सारा पानी और इसमें मैं नमक डालकर अच्छी तरह उबालूँगा इसको। पानी में जब अच्छी तरह उबाल आ जाए तो हम लोग इसमें डालेंगे noodles. मैं यहाँ पर hakka noodles यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहो तो स्पेगेटी या फिर दूसरे टाइप के noodles भी यूज़ कर सकते हो। इसे मिलाने के बाद अच्छी तरह उबालेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। पूरी सॉफ्ट ना करें, नहीं तो वो मैश हो जाएगी जब हम लोग इसकी noodles बनाएंगे तो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए उबल गई है। अब इसको छान लेते हैं और एक बार पानी से भी धो लेते हैं। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा तेल डालकर भी मिला सकते हो ताकि सारी noodles ना चिपके। noodles तो उबल कर तैयार है। अब इसको स्टर फ्राई करने के लिए मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पर है मेरे पास एक कढ़ाई यानी वॉक, और इसको अच्छी तरह गर्म करेंगे। जब ये पूरी गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे लगभग एक दो चम्मच तेल। आप थोड़ा ज़्यादा भी तेल यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसमें मेन जो तकनीक है वो है बस गरम गरम आँच की, यानी एकदम हाई हीट की। तेल गर्म होने के बाद हम लोग इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और बहुत सारा कटा हुआ लहसुन, और इसको अच्छी तरह पकाएंगे लगभग तीन चार सेकेंड तक। कोई भी चीज़ को ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें डालेंगे वो सॉस मिक्स। ये अभी तेल में सॉस मिक्स डालने से एकदम ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है, लेकिन आधा ही डाल रहा हूँ मैं अभी, आधा बाद में डालेंगे। ये सॉस मिक्स को दस सेकंड पकाने के बाद हम लोग इसमें डालेंगे सारी सब्जियाँ, प्याज, गाजर और शिमला मिर्च। तीनों को अच्छी तरह मिलाकर पकाएंगे लगभग एक डेढ़ मिनट तक, ताकि हमारी सब्जियाँ थोड़ी सी पक जाए। अब इसमें डालूंगा मैं थोड़ा सा एम एस जी यानी अजीनोमोटो और नमक स्वाद अनुसार। नमक के साथ साथ ही थोड़ी सी पेपर पाउडर भी डाल देता हूँ और इसको अच्छी तरह मिलाऊंगा और पकाऊंगा लगभग दस बीस सेकेंड तक। तो देखिए सब्जियां थोड़ी सी पक गई है। अब इसमें मैं डाल रहा हूँ कैबेज यानी पत्ता गोभी कटी हुई और हमारे बाकी बचा हुआ सॉस मिक्स, और इसे अच्छी तरह मिलाएंगे हम लोग। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा स्प्रिंग अनियंस भी डाल सकते हो, यानी हरा प्याज भी डाल सकते हो। ये चाउमीन का मिक्सचर तो तैयार है, बिल्कुल जैसा होना चाहिए, एकदम लाल और चटाकेदार। अब इसमें noodles डालकर अच्छी तरह मिलाएंगे। इसे बस नीचे से ऊपर तक उठाकर मिक्स करेंगे। आपके पास अगर टोंग्स है तो उससे भी मिला सकते हो, लेकिन बिल्कुल ही इजी है। ऐसे ही मिक्स कीजिए, सब इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह मिल जाएंगे। और देखिए कितनी लाजवाब लग रही है। अब बस इसे मैं फटाफट सर्व कर देता हूँ।
ऐसी noodles आप घर में बनाकर अपने बच्चों को दीजिए, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। मैं तो अपनी प्लेट उठाकर जाता हूँ अभी। आप भी बनाइए अपने घर पर और मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा कि कैसी बनी। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। रुके रुके रुके, अगर आपको ये वीडियो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए CookingShooking hindi को। बस बस आज के लिए इतना ही। आप सभी को पता ही है क्या करना है। बाय।